सो SCIENCE MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ऑल इंडिया के nursing वालों के लिए AIIMS की तरफ से परमानेंट डबल गुड न्यूज़ यहाँ पे जारी हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पर AIIMS ने एक साथ डबल भर्ती जारी कर दी है nursing वालों के लिए, जहाँ पर बीएस nursing वाले, जीएनएम वाले, ऑल इंडिया के विद्यार्थी अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर फॉर्म भरना भी शुरू हो चुके हैं, फॉर्म भरने का लिंक भी एक्टिवेट हो चुका है। लाइव आपको दिखाएंगे फॉर्म अप्लाई करके, आप घर बैठे अपने मोबाइल के माध्यम से भी फॉर्म भर सकते हो। इसका नोटिफिकेशन भी यहाँ पर जारी हो चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे इसका एडवर्टाइजमेंट जारी कर दिया गया है और यहाँ पर फॉर्म भरने का जो लिंक है वो भी एक्टिवेट कर दिया है। तो चलिए नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। ओके, सो फाइनली हमारा ये नोटिफिकेशन download हो चुका है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे नंबर टू पे असिस्टेंट nursing सुप्रिटेंडेंट, ठीक है, ये आपकी वैकेंसी रहने वाली है। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर आपको जो पे लेवल है, जो पे स्केल है, यहाँ पर ये देखिए सैलरी लेवल नाइन के अकॉर्डिंग आपको मिलेगा A N S assistant nursing superintendent में। अब यहाँ पर आप बोलेंगे ये तो पहली वैकेंसी हो गई, दूसरी वैकेंसी भी यहाँ पर दिखाओ हमको। सो ये लीजिए आपकी दूसरी वाली vacancies, staff nurse grade first thirty seven number पे देखो आप, ठीक है, क्योंकि AIIMS ने आपको डबल देखो गुड अपडेट दिया है तो डबल ही बताएंगे आपको। अब यहाँ पर कितना पोस्ट है वो भी देख लो, fifty eight, clear, fifty eight post है और ये परमानेंट आपके लिए रहने वाला है। ये जो वैकेंसी है ना ये परमानेंट है, यानी कि जॉब लग गई तो लाइफ टाइम आपके साथ रहेगी। तो चलिए इसका एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लेते हैं कि असिस्टेंट nursing सुपरिटेंडेंट के लिए तो क्या योग्यता रखी गई है और यहाँ पर स्टाफ नर्स ग्रेड फर्स्ट के लिए क्या योग्यता रखी गई है, फॉर्म का पीस यहाँ पे क्या रहने वाला है, सिलेक्शन का प्रोसीजर यहाँ पे क्या रहने वाला है, कट ऑफ क्या रहने वाला है, सिलेबस क्या रहने वाला है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। ओके, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे असिस्टेंट nursing सुपरिटेंडेंट और यहाँ पर जो एज लिमिट है वो आपका ट्वेंटी वन से थर्टी फाइव रखा गया है, ट्वेंटी वन से थर्टी फाइव। अब देखो यहाँ पर एज में आपको रिलैक्सेशन भी मिलेगा, क्लियर। यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन योग्यता की बात करें तो बीएससी nursing वाले फॉर्म को अप्लाई करेंगे, पोस्ट बेसिक बीएससी nursing वाले अप्लाई करेंगे, एमएससी nursing वाले अप्लाई करेंगे। ये देखिए पूरा आप यहाँ पर देख सकते हो। और वैसे भी आपको पता है कि टेलीग्राम जो चैनल है हमारा, वहाँ पर pdf हम भेज देते हैं, लिंक नीचे दे रखा है टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से बिल्कुल फ्री में फॉलो कर सकते हो। तो ये तो आपके असिस्टेंट nursing सुपरिटेंडेंट की एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो गई। अब चलो अगली जो ग्रेड फर्स्ट वाली वैकेंसी है nursing वालों की, उसकी योग्यता और एज लिमिट भी आप देख लो।
ओके, थर्टी सेवन, ठीक है, थर्टी सेवन नंबर पे staff nurse grade first nursing sister, age limit twenty one से थर्टी फाइव, क्लियर। और यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका B S nursing, post B S nursing, ये देखिए यहाँ पर चेकआउट आप कर सकते हो, पूरा यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि क्या रिक्वायरमेंट आपकी रहने वाली है। और चलिए और भी आपको दिखा देते हैं कि ये कौन से एम से निकाली है, पूरा नोटिफिकेशन ऊपर से मैं आपको दिखा देता हूँ। सो यहाँ पर आप देख पा रहे ये सात अक्टूबर का नोटिफिकेशन अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान राजकोट गुजरात की तरफ से, यानी कि एम्स राजकोट गुजरात की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है। और वैसे भी आपको पता है कि जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है, उनको तो AIIMS Delhi, AIIMS Jodhpur, AIIMS Rishikesh, AIIMS Nagpur, जितने भी एम्स है, जितने भी यहाँ पर वैकेंसीज है nursing की, सारी आपको मिलती रहेगी। अब यहाँ पर हमने जिक्र कर लिया कि एज लिमिट क्या है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है। अब बढ़ते आगे की ओर। सो यहाँ पर nursing वालों के साथ ऑल मेडिकल फील्ड वालों के लिए भी तोहफा रहने वाला है। अगर आपका कोई रिलेटिव है जो पैरामेडिकल क्षेत्र से बिलोंग करता हो या फिर फार्मासिस्ट क्षेत्र से बिलोंग करता हो तो बता देना उनको भी, क्योंकि यहाँ पर देखो आप असिस्टेंट स्टोर वाली वैकेंसी भी है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन ऑफिसर की भी है, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की है, डाइटिशियन की है, जूनियर अकाउंटेंट की है, बहुत सारी लाइब्रेरी, ठीक है, लोअर डिवीजन क्लर्क हो गया, मेडिकल यहाँ पर साइंटिस्ट हो गया, ठीक है, और यहाँ पर पर्सनल असिस्टेंट हो गया और जूनियर इंजीनियर हो गए, ठीक है, काफ़ी सारी वैकेंसी है देख लो आप, स्टेनोग्राफर और स्टोर कीपर, टेक्निकल ऑफिसर, ये देखो आप, ये योगा इंस्ट्रक्टर, वार्डन, बहुत सारी वैकेंसी है, तो उनको भी आप बता सकते हो, ये वीडियो शेयर कर सकते हो ताकि उनको भी पता लगे, आपका जो फ्रेंड सर्किल है, आपका जो रिलेटिव है, जो उनको बता सकते हो। तो nursing का देख लेते हैं अपन तो। तो nursing का यहाँ पर एप्लीकेशन फीस क्या रहने वाला है, अप्लाई कैसे करना है, कट ऑफ क्या रहने वाला है, सिलेबस क्या रहने वाला है, सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या रहेगा, उनको देख लेते हैं यहाँ पे। सो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फॉर्म फीस की, कि जो आप फॉर्म भरोगे उसका क्या सिनेरियो रहेगा। तो देखो ओबीसी का रहेगा यहाँ पर थ्री, जनरल ओबीसी का थ्री थाउजेंड, ठीक है, और यहाँ पर S C S T A W S का रहेगा one thousand five hundred rupees. ये आपका फॉर्म का फीस है क्योंकि ये परमानेंट वैकेंसी है और डबल वैकेंसी है, काफ़ी शानदार वैकेंसी है, तो इतना सा तो रहेगा ही सही। हाउ टू अप्लाई, अप्लाई कैसे करना है, तो ये जो AIIMS राजकोट की वेबसाइट है इस पर अप्लाई करके अभी लाइव आपको मैं दिखाने वाला हूँ, ठीक है ना। तो पहले और भी देख लेते, इनको मैं वीडियो के लास्ट में दिखा दूँगा कि अप्लाई कैसे करना है। बाकी जो अदर कंडीशन है चलो मैं दिखाई देता हूँ, थोड़ा सा ट्रस्ट आपको हो जाए कि आपको अप्लाई कैसे करना है।
कोई भी विद्यार्थी nursing वाला यहाँ पर अपने मोबाइल से भी फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। सबसे पहले तो गूगल पे आपको AIIMS राजकोट लिख देना है और सर्च कर देना है। तो ये टॉप पे आपको AIIMS राजकोट की ऑफिशियल वेबसाइट दिखाई देगी, ये वाले, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करते हो ये इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है आपके AIIMS राजकोट गुजरात का। अब यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको दिखाई देते हैं। अब यहाँ पर करना क्या है, आपको रिक्वायरमेंट का टैब आपको दिखाई देगा ऊपर ग्रीन में, ये जो ग्रीन बॉक्स है ना, इसमें रिक्वायरमेंट वाइट में दिखाई देगा। तो रिक्वायरमेंट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप रिक्वायरमेंट पे क्लिक करते हुए इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो ये रहा आपका advertisement requirement various group A B C non faculty position direct requirement सीधी भर्ती, और ये पब्लिश डेट यहाँ पे 7 अक्टूबर शो कर रखी है। और थोड़ा आगे आओगे तो डॉक्यूमेंट्स में आपको यहाँ पर मिलेगा एडवर्टाइजमेंट और नंबर 2 पे रजिस्ट्रेशन। तो नंबर 2 पे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करते हो ये इंटरफेस इस प्रकार का ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर देखो, पहले तो आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। अब यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है तो ये इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो पहले तो आपका नाम मेंशन कर देना, फिर ईमेल आईडी, फिर मोबाइल नंबर, फिर यहाँ पर पासवर्ड, ठीक है। तो इस प्रकार आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। आपके मोबाइल पे ओटीपी पासवर्ड सेंड कर दिए जाएँगे। तो इस प्रकार तो आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन कर लेना है। जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो फिर बाद में फॉर्म को भरना है। तो फॉर्म में आपका नाम, पता, एड्रेस, आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपका एक्सपीरियंस ये मांगा जाएगा। अब यहाँ पर ये डिटेल आपको फिलअप कर देनी है, पासपोर्ट साइज का फोटो लगा देना है, अपलोड कर देना है, सिग्नेचर अपलोड कर देना है। इसके ऊपर सेपरेट वीडियो भी बना देंगे कि किस प्रकार से क्या डिटेल फिलअप करनी है। बाकी और भी इनकी टर्म एंड कंडीशंस देख लेते हैं। जो AIIMS राजकोट ने ये जो परमानेंट भर्ती जारी की है ना, इसको भी देख लो कि और क्या कंडीशन रखी है उन्होंने। सो देखो यहाँ पर अप्लाई करना तो बहुत आसान है, लाइव मैंने आपको दिखा भी दिया। अब ये जो एग्ज़ाम होगा आपका, क्योंकि आपको पता है ना कि सिलेक्शन कैसे होगा, आपका सिलेक्शन होगा सीबीटी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा आपका। तो ये कहाँ कहाँ पर आपके एग्ज़ाम सेंटर रहेंगे, चार जगह है, राजकोट, अहमदाबाद, नोएडा, दिल्ली, मुंबई। ये चार आपके एग्ज़ाम सेंटर रहने वाले हैं। ये देखिए, और एज का कितना आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, जैसा कि 21 से 35 ऊपर दिखाया गया था तो उसमें भी कितना छूट मिलेगा। तो ये सी एस टी वालों को तो 5 साल का, ओ बी सी वालों को 3 साल का मिलेगा, बाकी पी डब्ल्यू बी डी वालों को 10 साल का मिलेगा। तो ये भी अपने आप में बहुत ही अच्छी बात है कि एज का रिलैक्सेशन आपके लिए रखा गया है। सो यहाँ पर भी खुद आप देख सकते हो ये सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या रखा गया है, ये देखिए।
ग्रुप ए के लिए, ग्रुप बी के लिए पूरा यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। अब यहाँ पर बात आती है कट ऑफ को लेकर कि क्वालिफाई के लिए कितना स्कोर यहाँ पर चाहिए। तो अनरिजर्व वालों को 40% यहाँ पर चाहिए, ओबीसी वालों को यहाँ पर 35, एस सी एस टी वालों को 30। बहुत ही कम इस ये कट ऑफ है, देखो आराम से कर लोगे आप। तो ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का देख लो कि मिनिमम जो मार्क्स रिक्वायरमेंट है वो आपका ये रहने वाला है, जैसा कि टेबल में आप देख पा रहे होंगे। अब यहाँ पर एक सवाल आपके दिमाग में आ रहा होगा कि एग्ज़ाम तो होगा, ठीक है, लेकिन क्या सर इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी क्या? बिल्कुल रहेगी। तो फिर आप सोच रहे होंगे कितनी रहेगी, तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो आपका C B T based test होगा इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी और 0.25 ये आपकी रहेगी, क्लियर, रॉन्ग आंसर पे। और भी चलो यहाँ पर देख लेते आंसर की C B T based test पूरा इसमें चेकआउट कर सकते हो। अब यहाँ पर आप बोल रहे होंगे सर इसका लास्ट डेट क्या है, तो मैं यही कहूँगा एक महीने का टाइम आपको दिया जाता है, 7 अक्टूबर से 7 नवंबर, ठीक है। ये 30 दिन का फॉर्म रहेगा और मैं यही कहूँगा कि जितना जल्दी हो सके फॉर्म को भर दो आप। और बाकी जो इसका सिलेबस है ये सारा ये सारा का सारा सिलेबस मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा या फिर MKS Academy app, ये जो एप्लीकेशन आपने download कर रखा होगा तो यहाँ पर तो आपको हर अपडेट मिलती रहती है फ्री में। तो लिंक नीचे दे रखा है टेलीग्राम का और एप्लीकेशन का, फ्री में आप ज्वाइन कर सकते हो।